सर्किट डाइग्राम है, इस सर्किट डाइग्राम को अच्छे से दिखो और इसके कॉंसेप्ट को ढग से समझ लेना प्यारे बच्छो, बहुत ही ज्यादा जरूरी है, हाँ चलो, एक टू सेंस है, एक सेल A and B है, तो एक A है और एक B है सेल, कता है, बोल्टेज, इसकी पहले से mention है, अल्रेडी दिया हुआ है, प्यारे बच्छो, टूल बोल्ट, और R1 की वैल्यू दिया हुआ 500, और R ये ये 100 है, गल्बनो मीटर में कोई करेंट नहीं सो हो रहा है, इसमें जो रीडिंग है, वो 0 है, ठीक है, तो बोल्टेज, ये वाली जो बोल्टेज है, इस इसकी value calculate करनी है, I want to calculate the value of this voltage, टीक है, तो अगर देखो, इसमें current 0 है, तो ये इसके cross potential difference होगा, वो इस point का ही होगा, इस point, मतलब, इस point और इस point ये potential difference इसके cross होगा, और इस point और इस point के बीचका, इस point और इस point के बीचका potential difference ये देगा, क्योंकि इसमें कोई current ही रहा है, ये circuit, तो ये जो point है, इस point first, इस point first और इस point second, वही potential difference between the first and point potential difference अब बीवी होगा, ये बात सब को समझे में आए, क्योंकि इधर कोई current ही रहा ही है, ये circuit बेकार है, ठीक है, मतलब, इस circuit को मैं ऐसे read रहा कर सकता हूं, ऐसे कुछ, ठीक है, प्लस माइनस, ऐसा कुछ, और इसके cross voltage, है, और point two है, तो ये, इसके cross voltage ही, यहाँ पे, voltage देगा कि, उधर कोई current ही नहीं फ्लो हो रही है, बच्चो, तो इसका मतलब ये हुगा, कि इसमें कितनी current flow हो रही है, वो तो निकाला जा सकता, current I is equal to EMF, बोलो 12 volt upon resistance, net resistance कितना बोलो, 500, R1 500 और 100, 600, तो 500, R1 plus 100, that is 600, that is 12 upon 600, that is 1 upon 50 ampere, that is the main current in the circuit, तो ये जो है, अब इसके cross, जो voltage है, इसके cross, ये कितना था, बोलो, R की value कितनी थी, R की value थी, ये 100 था, ये 100 ohm था, तो इसके cross जो voltage का drop आएगा, इसके cross जो voltage का drop आएगा, V, that is IR के equal होगा, समझे रहे हैं, इसके cross, जो voltage आएगा, इसमें यहां से current जा रही है, I, ठीक है, यहां से current जा रही है, I, तो I in current कितना है, 1 by 50, और इसका resistance 100 दिया हुआ है, मतलब ये आजाएगा, 2 voltage का solution होगा, this is the B option, सही है, this circuit is, मतलब ये इसमें कोई current ही नहीं जा रहा है, चलो, next,